चलिए इस बिरम हम बात कर लेते हैं आर आर यानिकी राजस्तान रोयल के बारे में क्या राजस्तान रोयल पूरी तरिके से तैयार है नेक्स्ट आई पेल को खेलने के लिए क्या पुरुतीरिके से सेट हो चुका है इनका टीम और क्या हो सकता है इनका बेस्ट प्लेंगलविन इन सभी चीजों के बारे में हम डिसक्स करेंगे यानिकि एक टोटल प्रिवी वीडियो आपको मिलने वाला है राजुस्तन रोयल के बारे में तो राजुस्तन रोयल ने टैंसपर बाकर में बहुत ही ज़्यादा हला माचाये था इस बार आपको बता है और उनका जो कैप्टेन था अजिंग के रहाने वो भी चला गया है दिली केपिटल्स में तो इनके पास अजिंग के रहाने इस बार मौजूत नहीं है लेकिन उसके बाद ए ओक्टेन में जाकर बहुत सा सौपिंग किया लगभा 11 खिलार को एक्टेन से उठाया है इन्होंने और छोटा छोटा सौपिंग था लेकिν बहुती महतोपुर्ण अपया है बहुती अच्छा-चाकिलार को इन्होंने फिक किया है चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि आक्सें से इनके टीम में कौन-कौन सामिल हुआ है तो ओक्सें से खरीदा है जादयब उनाकत को फिर से कम पैसा दे कर इससे पहले बहुत ही जादा पैसा दे रहा था लेकिन इस बार स्विप तीन करोड में ही जादयब उनाकत को खरीद लिया है राजस्तन रोल ने उसके बाद रॉबिन उत्थप्पा को खरिदा है 3 करोड में SOSV जस्वाल को 2.4 करोड में उसके बाद कर्टिक त्यागी को 1 करोड में टॉम कुरन को 1 करोड में अनुज रावत को 80 लाग में डेविड मिलार को इन्होंने 35 लाग में ही खरिद लिया है उसके बाद आनिरुद जोसी इनको खरिदा है 20 लाग में अकास सिंग को इन्होंने खरिदा है 20 लाग में और उसियन ठामास को भी सायद 20 लाग में ही खरिदा है मुझे इसका डिटेल्स अभी सामने नहीं दिखाई दे रहा है तो असीन ठामास को भी इनोंने खरीदा है ओक्सेन से ही टोटल इनी 11 खिलाडी को ओक्सेन से अप्मेन टीम में सामिल क्या है और इसके बाद मैं आपको टोटल स्कौर्ड एक बर बता देता हूँ तो इसकौर्ड में मौजूद थे स्टेविन स्मीट, रियान पराग, एस्वेस्वी जसबाल, डेविड मिलर, मनन बोरा, ससंग सिंग, बेन स्टोक, महिपल लोम्रोर, स्रियास गोपाल, टॉम कूरन, अनुज जोशी, जॉस बटलर, संजू सेमसंग, अनोज रावात, रोबिन जितने एंके बैटिंग है, उतना अच्हा ही बालिंग है, तोटली एक मिला जुलाकर बैलेंस टेम, हम लोग कह सकते हैं, इस टिम को उतना ज्याधा स्ट्रॉंग और उतना ज्यादा कमजोर, नहीं कहेंगे ठीक थाकी है, कहीं पर भी कुछ गरबर उतना नज़र नहीं आ र लग रहा है competitive लग रहा है नेक्स्ट चली हम बात कर ले थे राजस्तान रोयल का क्या बेस्ट प्लिंगरभन हो सकता है नेक्स्ट आइपल खेलने के लिए उसके बारे में तो भाई पहला कर ऑपिनिंग की बात किया जाए तो मैं जा रहा हूं जौस बटलर और S.P.S.P. JASWAL के साथ 7-7 रोबिन उत्थाप भी हो सकता है जस्ट वाल के जगे तीन नमबर पर संजीज संसंव, चार नमबर पर स्टिम स्मीथ, उसके बाद 5 नमबर पर बेन स्टोक या यहां पर मिलार का भी जागा बन सकता है लेकिन मुझे नहीं लग रहे है कि मिलार को खि बख लेते हैं यहां पर और कोई option तो नजर नहीं आ रहे तो रियान परग मेरे ही सबसे आग नमबर पर सिर्यास गोपाली या यहां पर आपको मयंक मरकंडे भी दिखाई दे सकता है लेकिन चोईस भाई मेरा सिर्यास गोपाली होगा उसके बाद 9 नमबर पर जोफरा अर्चर टरंग कोड़न भी एक option है साइड में लेकिन फास्ट चोईस रहेगा जो फ्राइचर उसके बाद 10 नमबर पर और 11 नमबर पर बरुन एरॉन तो भाई मेरे ही सब से एही होने वाला है रायस्तान रोयल का बेस्ट पिलेंगल भेन आप लोग क्या सोच रखते हो रायस्तान र को ज्यादा श्यादा शेयर कर दिए ताकि उनको विस्तार की इंपोरी चीज़ें को बारे में बते चले और आप नावी चनल को सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकन को भी प्रेस कर दिए तक कि आपको फैड़ा पर नोटिफिकेशन मिलें जब यह मैं वीडियोड करू कर दो